आप कहीं लाइन जड़ा मुझे दिखा दिए तो किसी दोकान पर कि यहां भीज नहीं खाद नहीं है वो दिखा दीजे तुम्हें बताता हूं वो अखिलेश यादो क्या अपने जमाने की बात उनको याद आती है जब किसान को महीने महीने लाइन लगानी परती थी साधन सरकारी समिक्यों पर या गोदामों पर और पुलिश डंडे मारकर करके वहां से खरेडा करती थी ब्लैक पर विका करता था वो जमाना बीच चुका है आज सभी जनपदों के वीतर परियाप्त मात्रा में हमारे पास विसाइनिक काथ उपलब हैं बिजली परियाप्त मात्रा में हम दे रहे हैं और खिसान भाईयों के खरीदारी की भी हम गारंटी देते हैं कि वो जो पैदा करे हम खरीदेंगे उसक अब सोच सकते हैं कि उन लोगों की मानसिक्ता कैसी है इन ही मानसिक्ता के लोगों ने देश का बटवारा किया और पाकिस्तान बना और भाईयेपी पहले से ही इस बात को कहती है कि ये लोग देश के के परंपराओं के खिलाप ये काम करती हैं ये वो लोग हैं जिन लोगों ने भारमिक आधार पर इस देश का बटवारा किया ये वो लोग हैं जो हिंदू किर्थ अस्थानों पर आज गाय की चर्वी और मचली का तेल मिला करके लड़ू परसाथ की रूप में बटवाने का काम आंधर प्रदेश की जगन मोहन रेड़ी की सरकार ने किया जो यूपिय का एक घटक रहा है और उनकी सरकार को कांग्रेस पार्टी का समर्थन लाब तो यह लोग जिस तरीके से सनातन धर्म के उपर आगात मुचा रहे हैं उसी के भीतर भारत की एकता खंडता का ये नक जनता पार्टी और देश की जनता उनका मोतोर जवाब देती है और इनी कारणों से उनको पबलीक ने नकारा और देश के भीतर तीसरी बार मोदी जी को प्रधानमंती बनाया उत्तर प्रदेश में योगी जी को दूसरी बार लगातार प्रधानमंती बना रही है और तीसरे बार भी योगी जी कोई मुख्यमन की उत्रप्रलिश का बनाएगी दन्यवाद की जी जी जी